हेलो दोस्तों, नमस्कार, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel target entrance exam यानी टी डबल ई टी पर। दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे पूरा आपका यूपी B.Ed counselling process के बारे में 2023 के बारे में, किस तरीके से काउंसलिंग होती है, क्या क्या चीज़ें आपको ज़रूरत पड़ेगी, पूरी प्रक्रिया आपको अच्छे से समझाएंगे। और एक बात बता दें कि यहाँ पर आपको हमेशा सौ परसेंट सही और सटीक जानकारी दी जाती है। ऐसा कुछ नहीं कि कुछ लोग अभी से आपको दिखा रहे हैं काउंसलिंग शेड्यूल आपका आ गया, ये चीज़ें वो चीज़ें, तो ऐसा कुछ नहीं, ठीक है। आपको फालतू चक्कर में नहीं पड़ना है। जब जो चीज़ें आती हैं ऑफिशियली यूनिवर्सिटी जारी करती है तभी हम आपको जो है यहाँ पर जानकारी देते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम जानेंगे यूपी B.Ed counselling आखिर है क्या, ये पूरी प्रक्रिया क्या है, ये प्रक्रिया ऑनलाइन होती है या फिर आपकी ऑफलाइन होती है, यूपी B.Ed counselling kaise hoti hai, सरकारी कॉलेज में किस प्रकार से एडमिशन होता है। अगर आपको लगता है इसके लिए कुछ अलग प्रोसीजर है तो ऐसा कुछ नहीं है, सब कुछ आपका काउंसलिंग के जरिए ही होता है। फीस कितनी आती है उसके बारे में बात करेंगे, फिर डायरेक्ट एडमिशन कैसे हो सकते हैं पूरी काउंसलिंग को छोड़ के, उसके बारे में भी हम जो है पूरा डिटेल में एक एक करके बात करेंगे, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पर अभी जो रिजल्ट की एक अपडेट आ रहा है जो कि यूनिवर्सिटी ने जारी किया था, आपका न्यूज़पेपर में आया था कि 30 जून को रिजल्ट आपका जारी हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमें बिल्कुल भी नहीं लग रहा है कि 30 जून को आपका रिजल्ट आ जाएगा, क्योंकि 15 जून को आपका एग्जाम हुआ है और 15 दिन में अभी तक तो रिजल्ट जारी नहीं किया किसी भी यूनिवर्सिटी ने, जो हर साल आपका B.Ed entrance exam conduct कराती हैं। लेकिन अगर इस साल रिजल्ट आता है 30 जून को तो अच्छी बात है, सेशन आपका जल्दी स्टार्ट हो सकेगा। अगर रिजल्ट 30 जून को आता है तो इसका मतलब है जो आंसर की है, ठीक है, वह आपका आंसर की करीब आपका जो है पच्चीस या फिर पच्चीस या अट्ठाईस जून के बीच में आपके आंसर की आ जानी चाहिए। अगर ये सारी चीज़ें अपने टाइम पर होती हैं तो आप मानकर चलिएगा कि आपकी जो काउंसलिंग है, यानी कि प्रवेश प्रक्रिया आपकी जो, जो करीब एक महीने चलती है, ये आपकी जो है 20 जुलाई के बाद से स्टार्ट हो जाएगी, क्योंकि यहाँ पर रिजल्ट आना ज़रूरी है। जो फाइनल ईयर के फाइनल ईयर के छात्र हैं उन्होंने अपेयरिंग भरा है, तो अगर जब तक आपका रिजल्ट नहीं रिजल्ट नहीं आएगा तब तक आपकी काउंसलिंग नहीं हो सकेगी, आपको प्रवेश नहीं मिलेगा। तो ज़रूरी है कि आपका रिजल्ट ज़रूर आ जाए। तो सारी चीज़ें रिजल्ट पर डिपेंड करेंगी, काउंसलिंग तभी स्टार्ट होगी जब सारे फाइनल ईयर का रिजल्ट आ जाएगा सभी यूनिवर्सिटीज़ का, ठीक है। तो रिजल्ट फिलहाल अभी तक 30 जून को ही बताया जा रहा है। अगर आता है, जैसे भी आता है, यहाँ पर हम आपको कंप्लीट जो है जानकारी देंगे किस तरीके से आपको डाउनलोड करना है। ऑफिशियल अपडेट यहाँ पर आपको हमेशा दी जाती है, तो इसके लिए आप बस साथ बने रहिएगा। अब देखिए काउंसलिंग क्या होती है, तो आपको थोड़ा सा आइडिया लगा होगा काउंसलिंग होती क्या है। जब आपका रिजल्ट आ जाता है, ठीक है, तो फिर रिजल्ट के बाद आपको एक रैंक मिलती है जिसे हम स्टेट रैंक कहते हैं। तो फिर आपको उस रैंक के आधार पर प्रवेश लेना होता है। वो प्रवेश कैसे होता है, तो इस पूरी जो प्रक्रिया होती है, इस पूरी प्रक्रिया को हम काउंसलिंग कहते हैं। काउंसलिंग के जरिए ही आपका जो है एडमिशन होता है। आप जिस कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं, चाहे प्राइवेट हो चाहे आपका सरकारी हो, तो इनमें एडमिशन के लिए आपको काउंसलिंग की प्रक्रिया से गुजरना होता है। कैसे होती है उसके बारे में चलिए हम आगे जो है बात कर लेते हैं। बाकी आप लोग हमारे साथ बने रहिएगा। यहाँ पर स्कॉलरशिप की प्रक्रिया के प्रक्रिया के बारे में भी हम आपको कंप्लीट जानकारी देंगे। अब यहाँ पर आपका ये जो प्रक्रिया है पूरी ऑनलाइन होती है या फिर ऑफलाइन होती है, तो ये पूरी की पूरी प्रक्रिया जो आपकी ऑनलाइन होती है। इसके लिए आपको कहीं पर भी जाना नहीं है, आप अपने मोबाइल से अपने घर बैठे पूरी काउंसलिंग प्रक्रिया कर सकेंगे, ठीक है। ये जब हम आपको काउंसलिंग कराएंगे तब आपको पूरा स्टेप बाय स्टेप बताएंगे किस तरीके से आप लोग अपने मोबाइल, लैपटॉप या फिर डेस्कटॉप से घर बैठे अपने काउंसलिंग कर सकते हैं। आपको कहीं बाहर जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। पूरा पिछले दो तीन वर्षों से हम जिस तरीके से प्रोसीजर बता रहे हैं उस तरीके से इस बार भी आपको बताएंगे, ठीक है। अब देखिए क्या होगा, अभी आपकी अब कैसे प्रक्रिया होती है। तो सबसे पहला स्टेप है आपका रिजल्ट आएगा। ओके, पूरा ध्यान से सुनना। सबसे पहले आपका रिजल्ट आएगा। रिजल्ट में आपको दो स्टेट रैंक मिलेंगी, एक कैटेगरी और दूसरा आपका स्टेट रैंक। तो हमें मतलब रहेगा स्टेट रैंक से। आपकी जो काउंसलिंग होती है वह आपका स्टेट रैंक से होती है, इस बात को आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। फिर अब रिजल्ट आने के बाद आपका स्टेट रैंक आ जाएगी, फिर आपका आएगा काउंसलिंग शेड्यूल। काउंसलिंग शेड्यूल कैसा होता है आप यहाँ पर देखेंगे, ये जो हमने आपको काउंसलिंग शेड्यूल दिखा रखा है ये पिछले वर्ष का है। कुछ लोग आपको दिखा के बोल रहे हैं कि हाँ ये जो है इसी साल का, तो ऐसा नहीं है, ये पिछले वर्ष का है काउंसलिंग शेड्यूल, जो कि पिछली बार तीस सितंबर से आपकी प्रक्रिया स्टार्ट हुई थी और करीब पूरे एक महीने आपकी काउंसलिंग की प्रक्रिया चलती है। तो जैसे ही बुंदेलखंड यूनिवर्सिटी सबसे पहले आपका रिजल्ट जारी करेगी, रिजल्ट में आपकी रैंक आएगी, रैंक के बाद इस प्रकार का काउंसलिंग शेड्यूल जारी करेगी जिसमें लिखा रहेगा कि किस कितनी रैंक तक के छात्रों को कब काउंसलिंग करानी है। यानी कि सभी को काउंसलिंग एक साथ नहीं करानी है, सभी को एक साथ रजिस्ट्रेशन नहीं करना है। पिछली बार बच्चे बहुत ज़्यादा थे, इस बार तो करीब चार लाख सत्तर हज़ार ही कुछ बच्चों ने एग्जाम दिए। पिछली बार करीब छः लाख बच्चों ने एग्जाम दिया था। तो वहाँ पर इन्होंने फेज़ फर्स्ट में एक, एक से लेकर स्टेट रैंक, देखिए आप देख सकते हैं स्टेट रैंक है, एक से लेकर पचहत्तर हज़ार वाले बच्चों तक को बुलाया था। यानी कि बुलाने का मतलब है उनकी काउंसलिंग ऑनलाइन हुई थी। उसके बाद सेकंड फेज, उसके बाद थर्ड फेज, इस तरीके से आपकी काउंसलिंग होती है। तो यहाँ पर आपको सारा सब कुछ ऑनलाइन ही होता है। तो यहाँ पर आपका रिजल्ट आ जाता है, फिर आपकी स्टेट रैंक, फिर आपका काउंसलिंग शेड्यूल आ जाएगा। शेड्यूल आने के बाद हम आपको बताएंगे कि आपकी मान लीजिए जितनी भी रैंक है कि किस रैंक तक के छात्रों को कब जो है रजिस्ट्रेशन करना है, ये सब जो काउंसलिंग शेड्यूल है उसमें लिखा रहेगा। हम आपको अच्छे से उसको पढ़कर भी बता देंगे जैसे ही आपका आ जाएगा। तो आपको अपनी बारी का इंतजार करना। मान लीजिए आपको जितनी भी स्टेट रैंक मिली है एक लाख, दो लाख या फिर पचास हज़ार, पच्चीस हज़ार, तो आप जिस भी फेज में फंस रहे होंगे आपको वहाँ पर जो है काउंसलिंग करनी होगी। काउंसलिंग में क्या होता है आपका, देखिए राउंड वाइज चलती, पहला राउंड होगा, फिर आपका दूसरा राउंड होगा, फिर आपका तीसरा राउंड होगा। पहले राउंड में फेज वाइज होती है, यानी फर्स्ट फेज होगा, फिर आपका सेकंड फेज, फिर आपका थर्ड फेज, फिर फोर्थ में। फर्स्ट में मान लीजिए पचास हज़ार तक के बच्चे को बुलाते हैं, एक रैंक से लेकर पचास हज़ार तक। फिर उसके बाद वो लोग जो है पचास हज़ार से ऊपर बुलाएंगे और कहाँ तक बुलाएंगे, लगभग एक लाख तक, ठीक है। तो ऐसे करके वो लोग हर फेज में अलग अलग रैंक तक के बच्चों को बुलाते हैं। जो लोग फर्स्ट रैंक में, फर्स्ट फेज में जिन्हें मौका नहीं मिलता वो लोग सेकंड फेज में रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं, और जिन्होंने फर्स्ट और सेकंड में नहीं कराया वो थर्ड में करा सकते हैं, जिन्होंने तीनों में ही नहीं कराया फोर्थ में करा सकते हैं। इन चारों में अब सीट्स फिल हो जाएंगी। अगर आपने चारों के दौरान भी आपको किसी कॉलेज में एडमिशन नहीं मिला है तो आप साउंड राउंड सेकंड में जाएंगे, जो कि पूल काउंसलिंग होती है। और पूल काउंसलिंग क्या होती है इसके बारे में विस्तृत चर्चा करेंगे जब आप जब आपकी काउंसलिंग चल रही होगी। अब पूल काउंसलिंग यानी फर्स्ट राउंड और सेकंड राउंड के बाद भी अगर आपको एडमिशन नहीं मिलता तो फिर आपके डायरेक्ट एडमिशन होते हैं। वो किस प्रोसीजर से होते हैं उसकी हम बात करेंगे।
थोड़ा सा इसमें आपको और आइडिया देते हैं। अब मान लीजिए आपकी रैंक जो है एक लाख, एक से पचास हज़ार के बीच में आपका फर्स्ट फेज में रैंक फंस रही है, तो आपको क्या करना है, जिस डेट में हम बताएंगे आपको उस डेट में क्या करना है, रजिस्ट्रेशन करना है, ठीक है। रजिस्ट्रेशन के दौरान आपकी जो है फीस सबमिट होती है, पाँच हज़ार रुपये आपकी एडवांस फीस जमा होती है, कॉलेज फीस प्लस सात सौ पचास रुपये आपकी जो है काउंसलिंग की फ़ीस जमा होती है। अब रजिस्ट्रेशन के दौरान बाद आपका क्या होगा, आप लोग जो है कॉलेज चॉइस करेंगे, ठीक है। ये सब क्या होता है इसके बारे में पूरी डिटेल में बात करेंगे। आप लोग कॉलेज चॉइस करेंगे, यानी कि कौन कौन किस किस कॉलेज में आपको एडमिशन लेना है। तो यहाँ पर आप कितने भी कॉलेज चूज़ कर सकते हैं, दस, बीस, पचास, सौ, जितना आपका मन करे आप उतने कॉलेज जो है चूज़ कर सकते हैं। बीस तीस कॉलेज तो हर कोई चूज़ करता ही है। फिर यहाँ पर क्या होगा, आपने जितने कॉलेज चूज़ किए इनमें से कोई भी आपको एक कॉलेज मिल जाएगा, जिसे हम बोलते हैं अलॉटमेंट रिजल्ट। अलॉटमेंट रिजल्ट में क्या होता है, जो आपको कॉलेज जहाँ पर आपको एडमिशन लेना है भाई आपको कॉलेज मिल जाएगा कोई एक। आपने 20 या 30 जितने भी कॉलेज चूज किए उनमें से आपको कोई एक कॉलेज मिलेगा, वहाँ पर आपको जो है एडमिशन लेना है। आप नहीं भी एडमिशन ले सकते हैं, उसकी भी प्रक्रिया है। आप किसी और कॉलेज में लेना चाहते हैं तो किस तरीके से लेंगे वो हम आपको लगातार मतलब एक वीडियो में सारी चीज़ें नहीं बता सकते, बहुत बड़ी वीडियो हो जाएगी। थोड़ी थोड़ी छोटी छोटी वीडियोज़ में हम आपको सारी जानकारी दे देंगे, ठीक है। फिर अलॉटमेंट रिजल्ट में आप क्या करते हैं, जो भी आपको कॉलेज मिलता है उसकी फ़ीस अगर पाँच हज़ार रुपये से ज़्यादा है तो आपको वह फीस पेमेंट करनी होती है और फाइनल आपका जारी होता है अलॉटमेंट रिजल्ट, अलॉटमेंट लेटर, ठीक है। ये अलॉटमेंट लेटर पर आपका कॉलेज का नाम लिखा होता है, कोई एक कॉलेज जहाँ पर आपको एडमिशन लेना है, जहाँ पर आपने फीस पेमेंट की है। फिर आप क्या करते हैं, इस अलॉटमेंट लेटर को अपने कॉलेज में लेकर जाते हैं, ठीक है। ये प्रक्रिया ईजी है, आपको पूरा हम बताएंगे। फिर इस अलॉटमेंट लेटर को आपको कॉलेज में लेकर जाना होता है। वहाँ पर जो आपके ओरिजिनल Documents हैं उन Documents को आपको जो वेरीफाई कराना होता है, यानी उनको दिखाना होता है कि हमारे ओरिजिनल Documents हैं, जो आपने फॉर्म में जानकारी दी थी वह हमारी पूर्णतः सही है, उसको मैच कराना होता है इन Documents के। इसके बाद आपका जो एडमिशन हो जाता है, जो भी आपका टी सी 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 जो भी रहता होगा उसको आपको सबमिट करना होता है। बाकी क्या क्या डॉक्यूमेंट्स सबमिट करने होते हैं इनकी बात हम जो है दोबारा से भी कर लें कि आपको कौन कौन से Documents ले जाने हैं, इसकी एक अलग वीडियो हम बना देंगे। तो इस तरीके से आपका जो पूरा एडमिशन वहाँ पर हो जाता है। अब आपकी और भी कई सारी चीज़ें रहती हैं, यहाँ पर कुछ एक्स्ट्रा फीस भी जाती है, कितनी फीस जाती है उसके बारे में हम बात करेंगे। सरकारी कॉलेज में एडमिशन कैसे होता है, तो भी ये भी आपका एडमिशन जो काउंसलिंग के दौरान ही होता है। उसमें हम कई सारे बीस तीस कॉलेज चूज कर, करते हैं, उसमें कई सारे गवर्नमेंट कॉलेज भी होते हैं, तो उन्हीं में आपको रैंक के आधार पर आपको जो है सरकारी कॉलेज मिलता है। स्टेट रैंक जो होती है उसके आधार पर आपको सरकारी कॉलेज मिलता है। तो ऐसा कुछ नहीं कि इसके लिए आपको कोई अलग से कोई फॉर्म फिल करना पड़ता है, फिर आपको कॉलेज जाना होता है, ऐसा कुछ नहीं। ये सब चीज़ें आपकी काउंसलिंग से ही होती हैं। वहाँ पर आप काउंसलिंग में अपना रजिस्ट्रेशन कराएंगे, कॉलेज चॉइस करेंगे, उनमें से आपकी जैसी रैंक होगी आपको उस प्रकार से कॉलेज मिल जाएगा। सही कॉलेज किस तरीके से मिलेगा उसके लिए आप हमारे साथ बने रहिएगा, क्योंकि कई बार ऐसा होता है बहुत अच्छी रैंक आपकी होती है, पाँच हज़ार छः हज़ार रैंक होती है, तब भी आपको गवर्नमेंट कॉलेज नहीं मिल पाता है, क्योंकि कुछ गलतियाँ ऐसी हो जाती हैं जो कि हर साल स्टूडेंट्स करते हैं। तो आप ऐसी गलतियाँ ना करें, इसलिए आप हमारे साथ बने रहें। काउंसलिंग करने का भी एक प्रोसीजर होता है, एक तरीका होता है कि हमें कैसे कॉलेज सेलेक्ट करने चाहिए कि हमको हमारा मनपसंद कॉलेज मिल सके।
तो एक प्रक्रिया है, ठीक है, इसको आपको अच्छे से करेंगे तभी आपको अपना कॉलेज मिल पाएगा मनपसंद, वरना फिर अच्छी रैंक वाले भी कई बार हमने देखा है कि यूनिवर्सिटी में चक्कर काटते हैं, बाद में कुछ नहीं होता है, क्योंकि एक बार अगर कॉलेज की कोई सीट फिल हो जाती है फिर आप उस पर दोबारा एडमिशन नहीं ले सकते, फिर फिर आप उनसे कितना कितना भी रिक्वेस्ट करेंगे वहाँ पर एडमिशन आपका नहीं होगा। तो काउंसलिंग आपको बहुत सूझबूझ से और आपको अच्छे से करनी है ताकि आपसे कोई मिस्टेक ना हो। काउंसलिंग फ़ीस कितनी है वो हमने आपको बता दी है। काउंसलिंग फ़ीस सात सौ पचास रुपये है, जो पाँच हज़ार रुपये आपके रजिस्ट्रेशन के दौरान और जमा होते हैं पूरे सत्तावन सौ पचास। तो ये आपके रिफंडेबल होते हैं। अगर आपको कोई कॉलेज नहीं मिलता तो ये आपके रिफंड हो जाते हैं। अगर आपको कोई कॉलेज मिलता है तो ये उसी में जो है ऐड हो जाते हैं, ठीक है, उसी में जुड़ जाएंगे। यानी जो कॉलेज की फ़ीस होगी इक्यावन हज़ार दो सौ पचास, उसी में आपके ये जुड़ जाएंगे। कौन से कॉलेज की कितनी फ़ीस होगी इसके बारे में भी अलग वीडियो आएगी, तो उसको आप देखिएगा ताकि उस वीडियो में अच्छे से बात कर लेंगे। इसी में इसमें सिर्फ काउंसलिंग की ही बात करते हैं, वरना वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। और लास्ट में हमारा बचता है डायरेक्ट एडमिशन। तो जो राउंड फर्स्ट होता है, ठीक है, अगर मान लीजिए आपका उसमें भी एडमिशन नहीं हुआ या फिर आपने जो कॉलेज मिला उसमें आपने लिया नहीं, राउंड सेकंड में भी सेम भैया, अगर आपने एडमिशन नहीं लेते हैं आप लोग, इन दोनों राउंड को आप छोड़ते हैं, ठीक है, या फिर आपने पार्टिसिपेट किया है आपको कॉलेज नहीं मिला है, तो फिर आपको राउंड थर्ड जो कि डायरेक्ट एडमिशन होता है, इसकी डेट भी जो है यूनिवर्सिटी के द्वारा जारी की जाती है। इस डेट में आपको जो डायरेक्ट एडमिशन लेना है, डायरेक्ट एडमिशन एडमिशन में क्या होता है, आपका जो सात सौ पचास रुपये काउंसलिंग फीस वो आपकी बच जाती है और आप डायरेक्टली जिस कॉलेज में भी सीट्स अवेलेबल हैं खाली, वहाँ पर जाकर आप एडमिशन ले सकते हैं। डायरेक्ट एडमिशन में ये थोड़ा रिस्क रहता है कि किस कॉलेज में कितनी सीट्स हैं आपको नहीं पता होता। कई बार आपके जो अच्छे अच्छे कॉलेज हैं, प्राइवेट कॉलेज भी जो है जल्दी फिल हो जाते हैं, फिर आपको कहीं दूर एडमिशन लेना पड़ता है। तो इसलिए काउंसलिंग करानी ज़रूरी है ताकि आपको जल्दी कॉलेज मिल सके और आपको अपना मनपसंद कॉलेज मिल सके, क्योंकि अगर अगर आपकी सीट्स फिल हो जाएंगी तो फिर आपको कॉलेज नहीं मिलेगा। तो इसलिए डायरेक्ट एडमिशन में थोड़ा सा रिस्क रहता है, आपको सीटें कहाँ पर खाली हैं आपको पता नहीं होता है, तो इस इस कारण जो है यहाँ पर दिक्कतें आती हैं। तो डायरेक्ट एडमिशन से अगर बचना चाहते हैं तो पहले ही आप लोग जो है काउंसलिंग करा के अपना एडमिशन जो है एकदम सुनिश्चित कर लें, ठीक है। तो यहाँ पर हमने काउंसलिंग के बारे में पूरी बात की है और भी इसको डिटेल में बताएंगे जब आपका पूरा जो है प्रॉस्पेक्टस जारी हो जाएगा काउंसलिंग का, ठीक है। थोड़ी थोड़ी चीज़ें हैं जो आपको अभी हमें कई सारी चीज़ें बतानी है काउंसलिंग के बारे में, तो उनको हम धीरे धीरे अलग अलग वीडियो में बताते रहेंगे। उसके लिए आप हमारे साथ जुड़े रहिएगा, अपना सपोर्ट जरूर बना रखिएगा। यहाँ पर आपको हमेशा सौ परसेंट सही और सटीक जानकारी दी जाएगी। पिछले तीन वर्षों से हम पूरी काउंसलिंग प्रक्रिया करा रहे हैं, पूरा मोबाइल से आपको बताते हैं करके किस तरीके से आपको होती है, ताकि कोई दिक्कत ना आए। तो इसके लिए प्लीज़ आप लोग हमारे साथ बने रहिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसी के साथ आप सभी साथियों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।